आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे को नए व्लॉग में। तो आज हम आपको सोयाबीन का जो प्लाट है इसको दिखा रहे हैं और इससे पहले हमने एक प्लाट और दिखाया था। एक प्लाट क्या हमने जो ड्रिप पे लगा कर रखी थी NRC 150, उसके बारे में आपको बताया था। तो जैसे कि उस प्लाट को बताने के बाद या फिर जो ड्रिप पर सोयाबीन लगी उसको बताने के बाद हमने आप सभी को ये भी बताया था कि 2 से 3 एकड़ का ऐसा प्लाट हम आपको दिखाएंगे जिसकी सोइंग अक्टूबर में की गई थी और लगभग 3 एकड़ में सोयाबीन लगी हुई है। तो आज हम उस प्लाट पर आए हैं जो कि आदरणीय कमलकांत जी बागरे का है। तो ये थोड़ा सा इनका परिचय और कौन कौन सी वैरायटी लगा कर रखी है इनके बारे में बताएंगे। तो आप थोड़ा सा बताएं कौन सी वैरायटी है।
जय बलराम।
जय बलराम।
आदरणीय, मेरा परिचय कमलकांत बागरे, ग्राम बावड़िया, तहसील सिराली, जिला हरदा, मध्य प्रदेश।
जी।
मैं एक ऐसा जिस क्षेत्र में काम कर रहा हूँ वो मेरे को नए नए बीजों का शौक़ है, मतलब बीज पे मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट है।
जी। जी।
और जहाँ हम खड़े हैं, जिस बगीचे में खड़े हैं, जहाँ सोयाबीन लगी है, इस प्लाट को भी आप यदि देखेंगे, अभी चर्चा के बाद में पूरा बगीचा भी दिखाएंगे।
जी। हम्म।
यहाँ विभिन्न प्रजाति के फलदार पौधे लगे हैं जिसको हमने पक्षी धाम नाम दिया है।
जी।
मतलब पक्षी भी खाएं और बच्चे तो फिर मानव खाएं, नहीं तो विशेष करके पक्षियों के लिए है।
जी।
यहाँ उड़ाना रखवाली करने वाला कोई काम नहीं है। हाँ, दो पाँव के जो जानवर हैं उनके लिए ज़रूर रखवाली करते हैं कि वो दो पाँव के जानवर इसमें नुकसान नहीं पहुँचाएं।
जी। <laughs> हाँ, सही है।
बाकी का तो हमने हमारे जो पैतृक है, मतलब पूर्वजों की याद में यह जो 1.5 एकड़ का एक बगीचा है, ये 1.5 एकड़ का बगीचा इसमें लगा रखा है, फलदार है पूरा और विभिन्न प्रजाति के इसमें फलदार हैं।
जी।
अपन सोयाबीन की बात करें तो जहां ये वीडियो चल रहा है, यहाँ मैंने NRC की 150 लगभग 1.5 एकड़ में 26 अक्टूबर की सोइंग है ये, और आज वर्तमान स्थिति में आप प्लाट का नज़ारा देख रहे हैं।
जी। जी।
और इसके बाद में NRC 121 भी लगी है और कुछ वैरायटियाँ ऐसी है जो कोड में हैं, जैसे 1325, 2325 और JS की 2303, 2307, 2309 और एक और वैरायटी जो है वो 1402।
जी।
ऐसी वैरायटियाँ मैंने लगा रखी है लगभग तीन सवा तीन एकड़ में ये सारी वैरायटियाँ। 26 अक्टूबर की ये बौनी है पूरी मेरी। और एक साथ आप प्लाट भी देख रहे हैं, जहाँ इस बगीचे में हम खड़े हैं यहाँ ये फलदार पौधे हैं और बहुत अच्छे फल देने वाले हैं, जिसमें स्टार फ्रूट है, एप्पल बेर है। बेर की कोई 3 वैरायटी है, एक सिंदूरी बेर है, एप्पल बेर है, एक लाल एप्पल बेर है, साथ में चीकू है, माल्टा है।
अच्छा।
माल्टा बोलो तो नींबू का पैटर्न पैटर्न का एक मीठा फल आता है जो चाकू देख के रस टपकता है, मतलब इतना रस उसमें आता है और बहुत मीठा है।
अच्छा। अच्छा।
और इसमें इमली, जो थाई इमली आती है, वो थाई इमली भी दो पौधे लगे हुए हैं। स्टार फ्रूट लगा हुआ है, इसमें कमरक लगा है, साथ में इसमें आम की कोई लगभग 30 प्रजातियां अभी कुछ तो फल देने लगी है और कुछ में अभी फल आने की स्थिति में है। अभी बारहमासी के भी हमारी तीन वैरायटियाँ लगी है जिसमें मोहर आ गए हैं। अभी और आप यदि नज़दीकी से देखेंगे तो अंजीर की एक वैरायटी है जो बिल्कुल ओरिजिनल है और बिल्कुल गहरा कत्थई फल उसका आता है। ऐसी हमारे पास अंजीर की वैरायटी है।
अच्छा आदरणीय, मैं आपसे ये पूछ रहा था कि आपका जो प्लाट है यहाँ कुछ ऐसे जो अपना जागरूक किसान है जो आपका प्लाट देखना चाहेंगे, जैसे सोयाबीन देखना चाहेंगे या फिर आपका जो हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड जो वेराइटियाँ लगी हुई हैं पौधे की, अगर ये देखने आए तो मतलब इसका कोई समय है कि आप इस समय आ सकते हैं या फिर कभी भी?
जी जी जी। सभी किसान बंधुओं का स्वागत है। आप प्लाट दे सकते, देख सकते हैं, पर प्लाट देखने के लिए सशुल्क व्यवस्था है, इसमें निःशुल्क व्यवस्था नहीं है, क्योंकि आप भी जानते हैं जब कोई नई चीज़ें लगाते हैं तो किसान का एक भाव रहता है कि वो उसको हासिल करना, तो कहीं ना कहीं हमको भी नुकसान पहुंचाते हैं, तो वो नुकसान की भरपाई के लिए सशुल्क आप निरीक्षण कर पाएंगे, देख पाएंगे, ऐसा व्यवस्था कर रखी है।
हम्म। हम्म। जी। अच्छा अच्छा। जी।
और बगैर जानकारी के कोई भी इस प्लाट में प्रवेश नहीं करता। जिसको भी देखना है, मेरा मोबाइल नंबर है double nine double seven double six seven four four seven, इस पर संपर्क करें और आप जब भी आएँ एक दिन पहले सूचना दें।
अच्छा, चलो बहुत बढ़िया जानकारी दी आपने, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी जो हमारा ये सोयाबीन का जो प्लाट है इसका अपडेट हम आपको समय समय पर देते रहेंगे। अभी फ़िलहाल में तो उसको कितने दिन हो चुके हैं, जैसे अगर सोइंग की बात करें कितनी तारीख की सोइंग है ये?
लगभग बारह दिन हो गए हैं, दस से बारह दिन हो गए।
बारह दिन हो गए। दस से बारह दिन के बाद ये कंडीशन है। और इसमें अगर बात करें कि खेत को किस प्रकार से प्रिपेयर किया है, तो पहले इसमें कल्टीवेटर, रोटावेटर, उसके बाद फिर इसको पानी दिया, जिसको कि पानी पिलाना बोलते हैं या फिर हमारे क्षेत्र में इसको पलेवा करना बोलते हैं, जिससे कि जो सोयाबीन पहले लगी हुई थी इसके पूरे पौधे निकल ही आए। निकल आने के बाद फिर इसको पूरा कल्टीवेटर कल्टीवेशन करा और उसके बाद फिर से इसमें सोयाबीन लगाई, ताकि मिक्सिंग ज़्यादा कम से कम मिक्सिंग हो। तो यही सब कुछ है आज की वीडियो में। बाकी आपको आगे भी थोड़ी सी और जानकारी हम देते रहेंगे।
थोड़ा सा पौधे उनके सब जान।